हेलो बच्चों, नमस्कार। लास्ट क्लास में बच्चों हमने REPRODUCTION का असेक्सुअल तक का सारा टॉपिक खत्म कर लिया था और आज हम सेक्सुअल REPRODUCTION शुरू करेंगे और ऑलमोस्ट कोशिश करेंगे कि आधे ज़्यादा ही ख़त्म कर दें, क्योंकि दो क्लास का और रह रहा है, फिर ये चैप्टर पूरी तरीके से फिनिश हो जाएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं एक एक करके। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है, PDF form में, तो आपको बस उतना ही पढ़ लेना, सफिशिएंट है वो। चलिए तो शुरू करते हैं सेक्सुअल REPRODUCTION. ठीक है जी। देखो बच्चों, सेक्सुअल REPRODUCTION, लैंगिक प्रजनन मेल और फीमेल के पार्टिसिपेशन से होता है। मेल और फीमेल के पार्टिसिपेशन से होता है, नर और मादा की भागीदारी से होता है। ठीक है, जिसमें भाई REPRODUCTION में जो पार्टिसिपेट करते हैं मेल और फीमेल, उनका कौन सा पार्ट भाई, गैमेट्स, यानी जिसे हम लोग सेक्स सेल्स बोलते हैं, सेक्स सेल्स, ठीक है, नर जनन कोशिका, ठीक है, मेल सेक्स सेल्स, नर जनन कोशिका, और यहाँ पे फीमेल सेक्स सेल्स, मादा जनन कोशिका। ठीक है जी, मादा जनन कोशिका। तो मेल सेक्स सेल्स, नर जनन कोशिका, मतलब नर वो, हाँ, तो इनको, इनका दूसरा नाम होता है गैमेट्स। इनका दूसरा नाम क्या होता है? गैमेट्स। ठीक है, गैमेट्स नाम होता है। ठीक है, क्या नाम होता है? गैमेट्स नाम होता है। ठीक है, अच्छा, अब बात आती है जी, अब बात आती है कि ये जो गैमेट्स होते हैं, स्पेलिंग थोड़ी गलत नहीं है, ये होगी गैमेट्स की स्पेलिंग, हाँ जी, गैमेट्स जो होते हैं भाई, मेल के अंदर पाए जाने वाले गैमेट्स को हिंदी में इसे कहा जाता है युग्मक। क्या जाता है? युग्मक। क्या कहा जाता है? युग्मक। गैमेट्स को हिंदी में कहा जाता है युग्मक। अब भाई मेल के अंदर जो गैमेट्स पाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है स्पर्म्स, शुक्राणु।
लेकिन किसमें? एनिमल में। एनिमल में, एनिमल यानी जीव में पाए जाने वाले गैमेट्स को कहते हैं एनिमल, वो सॉरी में कहा जाता है स्पर्म्स। लेकिन फ्लावर में या प्लांट में, जैसे फ्लावर, ठीक है, पौधे या फूल, कुछ भी आप बोल सकते हो, पाए जाने वाले गैमेट्स को बोला जाता है पोलन ग्रेन। क्या बोला जाता है? Pollen grain. Hindi में क्या बोलते हैं इसको? हिंदी में बोलते हैं इसे परागकण। क्या बोलते हैं इसे? परागकण, ठीक है जी। जबकि फीमेल में पाए जाने वाले गैमेट्स को चाहे एनिमल हो चाहे फ्लावर हो, उसमें आप बोलते हैं एग, ओव्यूम, ओवा या ओव्यूल, ठीक है, अंडे या अंडाणु, अंडे या अंडाणु, ठीक है। ये आप एनिमल फ्लावर किसमें भी हो, प्लांट किसी में भी हो, सब में यही बोला जाता है, ठीक है बच्चों। तो इसके पार्टिसिपेशन से मतलब जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट आपस में कॉलिजन करते हैं, ठीक है, कॉलिजन करते हैं, टकराते हैं, ठीक है, तब जाके भाई एक प्रोसेस होता है जिसकी वजह से एक न्यू बेबी फॉर्म होता है जिसका नाम होता है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन हिंदी में कहते हैं निषेचन, निषेचन। तो आपने क्या सीखा भाई कि अगर आपने क्या सीखा, अगर मेल गैमेट फीमेल गैमेट से मिल जाए, नर युग्मक मादा युग्मक से मिल जाए, तो भाई कोलिजन होने के बाद एक प्रोसेस होता है जिसे कहा जाता है फर्टिलाइजेशन या निषेचन। क्या कहा जाता है? फर्टिलाइजेशन या निषेचन। इससे एक न्यू बेबी की क्या होते है भाई, फॉर्म होता है, जनरेट होता है, जिसकी वजह से भाई हम लोग कहते हैं कि अपनी स्पीसीज को बनाए रखने के लिए एक प्रोसेस किया गया जिसका नाम है सेक्सुअल REPRODUCTION, और वो फर्टिलाइजेशन का एक रूप ले लेता है। ठीक है बच्चों, फटाफट इसे नोट कर लीजिएगा। वैसे नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी अपने लिए नोट कर लो, ठीक है। चलिए अब इसको मिटाते हैं। हाँ जी, अब आता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, वो अब आता है फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन निषेचन। हाँ जी बच्चों, मैंने बताया आपको कि निषेचन दो तरीके का होता है, एक होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, अंतः निषेचन, और एक होता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बाह्य निषेचन। कौन सा निषेचन? बाह्य निषेचन। तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होता है बच्चों, जब इनसाइड the body हो, इनसाइड the body, शरीर के भीतर, शरीर के भीतर कहने का मतलब क्या है कि जब जो स्पर्म है वो फीमेल बॉडी के क्या हो, अंदर जाए और वहां पे जाके निषेचन करे, वहां पे जाके फर्टिलाइज करे, उसे कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। अब आता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ये होता है outside the body, outside the body, ठीक है, मतलब शरीर के बाहर, शरीर के बाहर, ठीक है भाई। शरीर के बाहर कहने का मतलब क्या है? शरीर के बाहर कहने का मतलब है जैसे मान लो मछली को ले लेते हैं, मछली का एग्जांपल लिख लेते हैं, ठीक है। ये मान लो मेल है, ठीक है, और ये फीमेल मछली ले लो आप, ठीक है, ये फीमेल मछली होगी। अब होगा क्या, ये आउटसाइड the body fertilise करते हैं। कैसे कि ये जो फीमेल मछली होती है पहले अंडे ना पानी में दे देती है, जैसे ये पानी है, पानी में इसने अंडे देती है, ये अंडे देती है, लाखों करोड़ अंडे देती है, बहुत सारे अंडे दे देती है, ये अंडे देती है। अब क्या हुआ, इस मेल ने देख लिया कि हाँ जी फीमेल ने अंडे दे दिए, ये इस अंडों के पास जाएगा और अपने स्पर्म्स को छोड़ देगा, अपने स्पर्म्स को छोड़ देगा। ये स्पर्म जाके इसमें टकरा जाएंगे, एग फर्टिलाइज हो जाएगा। क्योंकि मैंने क्या बताया, निषेचन तभी होता है, फर्टिलाइजेशन तभी होता है जब मेल और फीमेल गैमेट आपस में कोलिजन करे, टकराए। तो ये टकरा गया, तो जब ये आपस में टकरा जाएंगे तो फर्टिलाइज हो जाएंगे। फर्टिलाइज होने के बाद यानी हमने क्या देखा कि जो फर्टिलाइजेशन हुआ वो क्या हुआ, फीमेल बॉडी के बाहर हुआ, जबकि ये फर्टिलाइजेशन कहाँ होगा, फीमेल बॉडी के अंदर। कैसे होगा वो नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, ठीक है। बाकी फीमेल बॉडी के अंदर क्या होगा भाई, फर्टिलाइज होगा, इस वो शरीर के बाहर फर्टिलाइज होगा, इसलिए इसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। जैसे मछली में होता है, फ्रॉग में होता है, ऑक्टोपस में होता है, बहुत में होता है ये, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक उठाते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट टॉपिक उठाते हैं भाई, यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म और बाइसेक्सुअल। तो भाई यूनिसेक्सुअल नाम से क्लियर है, जिसमें मेल फीमेल अलग अलग हो, और बाइसेक्सुअल जिसमें मेल और फीमेल एक ही बॉडी में हो, ठीक है। एक लिंगी मतलब क्या, जिसमें दोनों मेल और फीमेल दोनों अलग हो, नर और मादा अलग हो, और द्विलिंगी मतलब जिसमें एक ही बॉडी के अंदर मेल भी हो फीमेल भी हो, जैसे अर्थवॉर्म, ठीक है, केचुआ, केचुआ में मेल और फीमेल दोनों बॉडी पार्ट एक में ही होती है, ठीक है जी। चलिए अब हम लिखेंगे sexual reproduction to the flower, in flower, sexual reproduction in flower, ठीक है, फूल में लैंगिक प्रजनन, लैंगिक प्रजनन, फूल में लैंगिक प्रजनन, ठीक है। देखिए डायग्राम देखिए बच्चों, यहां समझाता हूं पहले मैं। देखो भाई, ये है स्टेम, तना, ये है रिसेप्टेकल जिसे हम लोग कहते हैं, हिंदी में कहते हैं भाई क्या, बाह्य दल। ये होते हैं सेपल्स जिसे हम लोग कहते हैं दल। ये होते हैं पेटल्स जिसे हम कहते हैं पंखुड़ी, ठीक है। ये होता है भाई स्टेमन जिसे हम कहते हैं पुंकेसर। ये होता है भाई ये पूरा होता है कार्पेल, स्त्री केसर, ठीक है जी। तो इस तरीके से ये पार्ट्स में डिवाइड है, ठीक है। देखो स्टेम जिसपे फूल टिका हुआ होता है, रिसेप्टेकल बाह्य दल जिसपे पूरा फूल कनेक्ट होता है, जिसपे पूरा का पूरा फूल क्या होता है भाई, कनेक्ट होता है। इसी से ही पूरे के पूरे फूल को क्या किया जाता है, कनेक्ट किया जाता है, और पूरे रिसेप्टेकल पे, बाह्य दल पे ही पूरा फ्लावर भाई बेस्ड होता है। सेपल्स, सेपल्स क्या करता है, सारे के सारे पार्ट्स को जोड़ के रखता है, सारे के सारे पार्ट्स को क्या करता है, जोड़ के रखता है। दल। पंखुड़ी ये कलरफुल पार्ट होता है फ्लावर का, जिससे इंसेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके, इंसेक्ट को क्या कर सके, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके। किन्हें, क्यों कर सके अट्रैक्ट, अभी इसका रीजन हम पता करेंगे अभी 2 मिनट में, ठीक है। फिर ये है स्टेमन, पुंकेसर, जो कि फ्लावर का मेल पार्ट है, नर भाग है। फिर ये बीच में दिख रहा है आपको, ये है कार्पेल, जो फ्लावर का क्या है भाई, फीमेल पार्ट है, ठीक है। और याद रखना बच्चों, स्टेमन सेपल्स, सेपल्स एक दो नहीं होते, बहुत सारे होते हैं, तो यानी ग्रुप ऑफ सेपल्स, ठीक है, दलों के समूह को, दलों के समूह को क्या कहा जाता है भाई? दलों के समूह को, ग्रुप ऑफ सेपल्स को कहा जाता है कैलिक्स। क्या कहा जाता है? कैलिक्स। जबकि ग्रुप ऑफ पेटल्स को, पंखुड़ी के समूह को, ग्रुप ऑफ पेटल्स, पंखुड़ी के समूह को क्या कहा जाता है भाई? कोरोला। क्या कहा जाता है? कोरोला। ये सारी बात मैंने नोट्स में लिख दी है। हमें मेन करना है भाई REPRODUCTION से रिलेटेड बात करनी है, तो ठीक है जी करते हैं। पहले अगर मैं स्टेमन की बात करूं तो स्टेमन देखने में कैसा लगता है, पहले ये देखो। स्टेमन देखने में कुछ ऐसा लगता है, मैं यहां बना रहा हूं, ऐसे बना रहा हूं, ठीक है। स्टेमन कुछ इस टाइप का ही बना हुआ दिख रहा है आपको। अब स्टेमन का ये फूला हुआ जो पार्ट है वो है एंथर, ठीक है, हिंदी में कहते हैं इसे परागकोश, इसे कहते हैं फिलामेंट, तंतु। और ये काले काले पार्ट दिख रहे हैं, ये है पोलन ग्रेन, जिसे हम मेल सेक्स सेल्स कहते हैं या मेल गैमेट कहते हैं, फ्लावर, ठीक है। पोलन ग्रेन हिंदी में परागकण, हिंदी में परागकण, ठीक है। अब आ जाओ इस पे, ये है कार्पेल वाला पार्ट पूरा, ठीक है। ये है फीमेल पार्ट कार्पेल। इसके ऊपर वाले पार्ट को कहा जाता है स्टिग्मा, बीच वाले पार्ट को बोला जाता है स्टाइल, और इसको बोला जाता है ओवेरी, और इसको बोला जाता है एग या ओव्यूम या ओव्यूल या ओवा, कुछ भी। हिंदी में इसे कहा जाता है वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र। इसको कहा जाता है वर्तिका, इसे कहा जाता है अंडाशय, गर्भाशय, हाँ अंडाशय, और इसे कहा जाता है एग यानी अंडा। इस तरीके से, ठीक है बच्चों। ये सारे पार्ट मैंने आपके लिए यहां पर बना दिए। अब आती है बात पढ़ने की, तो क्या पढ़ना है हमें देखो। देखो बच्चों होता क्या है, तीन तरीके होते हैं, या तो किसी इंसेक्ट के द्वारा यानी कीड़े के द्वारा, या तो पानी के द्वारा, या तो हवा के द्वारा। तीन तरीके हैं, इंसेक्ट कीड़ा, या पानी, या हवा। तीनों में से किसी भी मेथड से हम लोग पॉलिनेशन करा सकते हैं। मैंने बताया था ना कि भाई जब मेल और फीमेल अलग अलग हैं, यानी कि एनिमल में होता है फर्टिलाइजेशन, जबकि इनमें होता है पॉलिनेशन। किसमें होता है पॉलिनेशन भाई? फ्लावर्स में होता है पॉलिनेशन। तो पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन एक ही बात है, बस पॉलिनेशन होता फ्लावर में है, फर्टिलाइजेशन होता है एनिमल्स में, ठीक है। अब देखिए कैसे, मैंने आपको तीन बातें बताई, इंसेक्ट यानी कीड़ा, दूसरा क्या बताया मैंने आपको इंसेक्ट के अलावा? पानी या भाई क्या हवा। मान लीजिए भाई कोई कीड़ा आके इसके ऊपर बैठ गया, किसके ऊपर आके बैठ गया? स्टेमन के ऊपर, पुंकेसर के ऊपर, मतलब एंथर के ऊपर आके बैठेगा तो पोलन ग्रेन इसके पैरों में चिपक जाएंगे भाई, पोलन ग्रेन इसके पैरों में चिपक जाएंगे। अब ये चिपक गया। अब एक बात बताता हूं, जो ये स्त्री केसर होता है ना, मतलब कार्पेल, इसका ये जो स्टिग्मा वाला पार्ट होता है वो बहुत ही चिपचिपा होता है, स्टिकी होता है। क्यों? क्योंकि उसी से शहद बनता है, उसी से क्या बनता है बच्चों? शहद बनता है, तो वो बड़ा स्टिकी होता है। तो यहां से ये उड़कर ये कीड़ा, ये इंसेक्ट इस पे आ जाता है भाई, ये कीड़ा इस पे आ जाता है, ठीक है। अब जैसे ही ये कीड़ा इसके ऊपर आ जाता है, मतलब जैसे ही ये कीड़ा आके स्टिग्मा पे बैठ जाता है, ये लो जी मैं यहां भी बना देता हूं, ये कीड़ा आ गया, स्टिग्मा इस आके पोलन ग्रेन इस पे आ गया। अब कीड़ा तो भाई अपना शहद इकट्ठा करके भग जाएगा, लेकिन असली में होगा क्या? असली में होगा ये कि ये पोलन ग्रेन जैसे ही स्टिग्मा पर आएगा भाई, ओवेरी को, अंडाशय को पता चल जाता है कि हाँ भाई पोलन ग्रेन की एंट्री हो चुकी है। किसकी एंट्री हो चुकी है? पोलन ग्रेन की एंट्री हो चुकी है। ये तुरंत क्या करेगा? पोलन ग्रेन के लिए रास्ता खोल देगा। पोलन ग्रेन के लिए क्या कर देगा? रास्ता खोल देगा। कौन? स्टाइल, ठीक है, कौन? स्टाइल, वर्तिका। जैसे ही ये रास्ता खोलेगा बस ये सबके सब अंदर आ जाएंगे। अब ये मत कहना दो है तो दो रास्ते खोलो, अरे एक से ही आ जाएंगे सारे। और जो पहले आके इससे टकराएगा, जो पहले आके किससे, एग से टकराएगा, टकराते ही फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, पॉलिनेशन हो जाएगा, और पॉलिनेशन होते ही यहां पे बनेगा सीड, मतलब बीज बनेगा। क्या बनेगा बच्चों? बीज बनेगा। फल के लिए क्या बनेगा? बीज बनेगा। तो इस प्रकार से फर्टिलाइजेशन जो सेक्सुअल REPRODUCTION है फ्लावर में कैसे होता है आपने देख लिया कि अगर स्टेमन पे कोई कीड़ा बैठ जाता है तो उसके पैरों में ये पोलन ग्रेन चिपक जाएंगे, और अगर वो जब वो यहां पर आएगा किस पे, स्टिग्मा पर, शहद वहद इकट्ठे करना आएंगे, तो जैसे ही वो आएंगे तो पोलन ग्रेन स्टिकी, क्योंकि स्टिग्मा पे चिपचिपा पदार्थ होता है, चिपचिपा स्टिकी सब्सटेंस होता है, जिसकी वजह से पोलन ग्रेन इस पे चिपक जाएगा। अब पोलन ग्रेन जैसे इस पे चिपकेगा इसके लिए रास्ता खोल देगा कौन? स्टाइल, क्योंकि उसे पता चल जाएगा कि हाँ भाई कि पोलन ग्रेन की एंट्री हो चुकी है। अगर कोई और आके बैठेगा तो नहीं खुलेगा, लेकिन पोलन ग्रेन आएगा तो बैठ जाएगा। तो जैसे ही पोलन ग्रेन इसमें आएगा ये इसके लिए रास्ता खोल देगा और आके एग से क्या हो जाएगा, स्टाइल के थ्रू आएगा, वर्तिका के थ्रू, वर्तिका से होते हुए आएगा, ओवेरी में आएगा और आके इसमें भाई क्या कर लेगा, भिड़ जाएगा, मतलब टकरा जाएगा, और टकराते ही फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, जहां पे क्या बन जाएगा बच्चों, सीड बन जाएगा, बीज बन जाएगा। क्लियर हो रहा है? तो इस तरीके से सेक्सुअल REPRODUCTION इन क्या होता है, फ्लावर, यानी कि पॉलिनेशन।
ठीक है, ये सारे पार्ट मैंने लिखवा दिए हैं। अब पॉलिनेशन होते कितने तरीके के हैं ये भी सुन लो भाई, पॉलिनेशन होते कितने तरीके के हैं, ठीक है। तो पॉलिनेशन भाई, पॉलिनेशन जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, ठीक है। इसको उतार लो, वैसे ये सारी चीजें नोट्स में बनी हुई हैं लेकिन फिर भी उतार लो, ठीक है। पॉलिनेशन, हाँ जी, तो पॉलिनेशन को हिंदी में कहा जाता है परागण। क्या कहा जाता है? परागण। बच्चों ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन यानी स्वतः परागण, और एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन पर परागण। एक होता है स्वतः परागण, एक होता है पर परागण, ठीक है जी। तो स्वतः परागण और पर परागण में क्या होता है जरा देखिए। देखो पहले सेल्फ पॉलिनेशन बता रहा हूं। देखो मान लो मैंने ये फ्लावर बनाया, ये एग हो गया, ठीक है, ये स्टेमन हो गया, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अब हुआ क्या, सेल्फ पॉलिनेशन मतलब क्या, कोई भाई कीड़ा आके इस पे बैठ गया, ये कीड़ा आके इस पे बैठ गया। अब जैसे ही कीड़ा आके इस पे बैठा तो पोलन ग्रेन इस पे चिपक गया, और ये कीड़ा उड़कर इसी के फूल के स्टिग्मा पर बैठ गया, इसी फूल के स्टिग्मा पर बैठ गया। मतलब जब कोई इंसेक्ट, अब देखो जरूरी नहीं है इंसेक्ट, पानी से भी हो सकता है। मान लो आप पानी मार रहे हो, वही पानी से उड़ के चला गया, या हवा तेज की चल गई, हवा से भी उड़ सकता है। तीनों केस हो सकते हैं, जरूरी नहीं है इंसेक्ट, बस इंसेक्ट वाला थोड़ा पढ़ने में अच्छा लगता है इसलिए बता देता हूँ, ठीक है। बाकी हवा से भी हो सकता है, पानी से भी हो सकता है। ये मत बोलना कि सर आप हवा पानी का तो पता ही नहीं रहे, सेम प्रोसेस है, बस हवा पानी और इंसेक्ट सेम ही है, ठीक है। अब चाहे इंसेक्ट से करा लो, वही इंसेक्ट भी उठा के लेके वहीं जाएगा, उड़ के भी जा सकता है, कैसे, हवा तेज चल गई, पानी से भी जा सकता है, पानी के छींटे पड़ गए, कुछ भी हो सकता है। अब भाई इंसेक्ट उड़ के यहां पर आ गया, मतलब उसी फूल पे आ गया, सिमिलर फ्लावर पर। किस पे आ गया? सिमिलर फ्लावर पर, किस पर आ गया? सिमिलर फ्लावर पर, समान फूल पर, समान फूल पर, समझ रहे हो? तो मतलब जब भाई कौन, इंसेक्ट सेम फूल पर आ जाए, जब इंसेक्ट किस पे आ जाए, सेम फूल पर आ जाए, तो उसी को क्या बोला जाता है? Self pollination. क्या भाई? स्वतः परागण। स्वतः परागण मतलब स्टिग्मा यानी सॉरी यानी जो इसका पोलन ग्रेन है, जिस फूल का पोलन ग्रेन है उसी फूल के स्टिग्मा पे गिर गया। जो पोलन ग्रेन है वो अपने ही फूल के स्टिग्मा पर गिर गया, कार्पेल पे गिर गया, तो उसे कहा जाएगा सेल्फ पॉलिनेशन, अपने ही फूल पर, सिमिलर फ्लावर पर। लेकिन जब, हाँ भाई, अब की बार क्या होगा, अब की बार इंसेक्ट इस पे बैठ गया, कीड़ा इस वाले पे बैठ गया भाई, कीड़ा इस वाले पे बैठ गया, ठीक है, कीड़ा इस पे बैठ गया, पोलन ग्रेन उसने यहां से चिपकाए, लेकिन उड़कर अब की बार अपने फूल पे नहीं, किसी दूसरे फूल पर उड़ के उसके स्टिग्मा पर बैठ गया, उसके स्टिग्मा पर बैठ गया। मतलब क्या हुआ बच्चों, पहले तो अपने फूल से उड़ा और अपने ही फूल पर आके बैठ गया, लेकिन क्या हुआ अब की बार अपने फूल से, मतलब किसी एक फूल से पोलन ग्रेन उठाए, लेकिन उड़ के बैठ गया किसी दूसरे फूल पर, उड़ के बैठ गया किसी दूसरे फूल पर, तो उसे हम क्या कहेंगे? क्रॉस पॉलिनेशन, पर परागण। क्या कहेंगे? पर परागण, क्रॉस पॉलिनेशन। मतलब क्या बच्चों कि जब कोई इंसेक्ट, हवा, पानी, कुछ भी एक फूल का पोलन ग्रेन उसी फूल के स्टिग्मा पर गिरा दे, सिमिलर फ्लावर पर गिरा दे, तो सेल्फ पॉलिनेशन। लेकिन जब कोई कीड़ा, पानी, हवा एक फूल का पोलन ग्रेन परागकण दूसरे फूल के स्टिग्मा पे गिरा दे, दूसरे फूल के वर्तिकाग्र पे गिरा दे, तो उसे क्रॉस पॉलिनेशन, पर परागण कहते हैं। क्या कहते हैं? पर परागण कहते हैं। समझ में आ रही है बात? ठीक है बच्चों, तो इसी को कहा जाता है क्रॉस पॉलिनेशन या पर परागण। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जब क्रॉस पॉलिनेशन होगा तो फूल सेम होना चाहिए। मतलब अगर रोज से पोलन ग्रेन उठाए हैं तो रोज के ही स्टिग्मा पे बैठना चाहिए। अगर लिली के पोलन ग्रेन उठाए हैं तो लिली के ही लिली के ही स्टिग्मा पे, मतलब फूल कोई और हो, फूल कोई और हो, लेकिन भाई बिरादरी उनकी क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई और है, और कोई फ्लावर होता है, ऐसे तो फ्लावर बहुत सारे होते हैं, मेरे को तो इतना याद भी नहीं है यार, ठीक है। गुलाब होता है, ये होता है, सनफ्लावर है, ठीक है, सनफ्लावर है। तो सनफ्लावर पे अगर बैठा है तो जब जाके दूसरे स्टिग्मा बैठेगा तो वो भी दूसरे सनफ्लावर पे बैठना चाहिए, ठीक है। फूल भले ही अलग हो लेकिन उनकी प्रजाति स्पीसीज क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, तभी रिप्रोड्यूस हो पाएगा, वरना नहीं होगा, ठीक है जी। चलो इसे भी नोट कर लो, इसे भी नोट कर लो। चलिए ठीक है, अगला टॉपिक है आपके सामने भाई, ठीक है। अगला टॉपिक है प्यूबर्टी, प्यूबर्टी, ठीक है। तो देखो भाई, प्यूबर्टी हम ह्यूमन बींग्स में पढ़ रहे हैं कि आखिरकार प्यूबर्टी है क्या, हिंदी में यौवना आरंभ क्या है, ठीक है। यौवना आरंभ क्या चीज है बच्चों, आओ सीखें, ठीक है। यौवना आरंभ प्यूबर्टी एक ऐसे मतलब बॉडी चेंजेस है, ऐसी बॉडी चेंजेस है जो एक एज के बाद होना शुरू होती हैं। गर्ल्स में ये 10 से 12 साल के एज के बीच में शुरू हो जाती हैं और 45 तक रहती हैं, जबकि 45-50 तक भी रहती हैं। जबकि मेल के अंदर ये चेंजेस 13-14 साल के आसपास शुरू होते हैं और एंड तक, मतलब लगभग एंड तक रहते हैं, ठीक है। 60-65 की एज तक तो रहते ही हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। तो ये होता है प्यूबर्टी। तो चलिए आइए शुरू कीजिए, ठीक है। तो प्यूबर्टी अगर मैं बात करूं सबसे पहले फीमेल में, तो क्या क्या चेंजेस आते हैं भाई। Hair grows under armpits and pubic region, ठीक है, near genital areas between thighs, thighs के आसपास भाई क्या बाल का आना, एरिया अंडर आर्मपिट्स में बाल आना। Fallopian tube and vagina enlarge, भाई फिलोपियन ट्यूब मतलब जो उनकी अंडवाहिनी होती है वो बड़ी हो जाती है, ठीक है, योनि बड़ी हो जाती है। Ovaries start to release egg, जो गर्भाशय होता है भाई वो क्या करता है भाई, एग रिलीज करने लग जाता है, अंडे छोड़ने लग जाता है। Menstruation cycle begins, menstruation cycle शुरू हो जाती है और क्या भाई मासिक चक्र वगैरह शुरू हो जाता है। Feeling and sexual drives associate, मतलब क्या फीलिंग्स वगैरह अपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्शन ये शुरू हो जाते हैं। ब्रेस्ट डेवलप्ड एंड स्तन ग्रंथियां वगैरह बड़ी हो जाती हैं, ठीक है। Extra fat deposit in the various body part, और फैट डिपॉजिट होने लग जाता है उनके शरीर के अलग अलग भागों में, ठीक है। फिर इसी तरीके से मेल में भी कुछ ना कुछ चेंजेस आते हैं। क्या चेंजेस आते हैं भाई, hair grows under armpits and pubic region, ठीक है, वही क्या जेंटल एरियाज में प्यूबिक रीजन में बाल का आना, ठीक है। अगला body become muscular, body muscular हो जाती है किनकी, मेल की, ठीक है। Chest and shoulder broads, chest और शोल्डर क्या हो जाते हैं भाई, बड़े हो जाते हैं।
वॉइस बिकम हैवी, आवाज भारी हो जाती है। पेनिस एंड टेस्टिस एनलार्ज, भाई शिशन और भाई क्या वृषण बड़े हो जाते हैं। Testis start to make sperm, testis जो होते हैं वो स्पर्म बनाना शुरू कर देते हैं, ठीक है, शुक्राणु बनाना। और फीलिंग एंड सेक्सुअल डिजायर, मतलब अपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्शन बढ़ने लग जाता है, ठीक है। तो इसी में बच्चों एक टॉपिक और मैं जोड़ रहा हूँ, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और पढ़ा रहा हूँ मैं आज की क्लास में आपको, ठीक है। इसके बाद आज की क्लास यहीं ऑफ कर दूंगा, फिर नेक्स्ट क्लास में चैप्टर प्रॉपर तरीके से मैं खत्म कर दूंगा, ठीक है। तो आइए मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम शुरू कर रहा हूं मैं, ठीक है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, नर जनन कोशिका, सॉरी नर जनन तंत्र, नर जनन तंत्र। देखिए मेरी डायग्राम इतना बेटर नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी तरफ से जितनी कोशिश हो पाएगी बना देंगे बेटर।
चलो भाई, ये है नर जनन तंत्र, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ठीक है जी, चलिए 2 से 3 मिनट का है, 2-3 मिनट का है बस। ये पढ़िएगा, ये सारी बातें जितनी मैं बता रहा हूँ सब नोट्स में लिखी होंगी, ठीक है। बस आपको पढ़ना है और इसको अच्छे से समझना है, ठीक है। चलिए खत्म करते हैं आज इस टॉपिक को। देखिए भाई, ये टेस्टिस है, टेस्टिस का काम है स्पर्म बनाना, टू मेक स्पर्म, शुक्राणु बनाना। क्यों बनाना है, क्यों बनाता है शुक्राणु? क्योंकि भाई जैसे ही 13-14 साल की उम्र में कोई लड़का आता है, मेल आता है, तो भाई उसके टेस्टिस एक हार्मोन जनरेट करते हैं, टेस्टोस्टेरोन। कौन सा हार्मोन जनरेट करते हैं? टेस्टोस्टेरोन, जिसका काम होता है स्पर्म बनाना, शुक्राणु बनाना। जब ये स्पर्म बनाते हैं तो ड्राई फॉर्म में बनते हैं। किस फॉर्म में बनते हैं? ड्राई, सूखे, शुष्क फॉर्म में बनते हैं, ड्राई फॉर्म में बनते हैं। और ड्राई फॉर्म में बनके फिर एपिडेडिमिस अधिवृषण द्वारा एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। अधिवृषण द्वारा क्या कर लिए जाते हैं? एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। फिर यहां से वास डिफरेंस के थ्रू, शुक्रवाहिनी के थ्रू यहां से स्पर्म आके इसमें रुक जाते हैं, स्पर्म्स इसमें रुक जाते हैं, ठीक है। इसमें यहां से स्पर्म निकलते हैं, ऐसे ऐसे आते हैं और इसमें रुक जाते हैं। इसका नाम है सेमिनल वेसिकल। भाई सेमिनल वेसिकल मतलब क्या? सीमेंस जो होते हैं, सीमेंस क्या है एक प्रकार, भाई स्पर्म्स को ही सीमेंस कहते हैं एक तरह से, ठीक है। जो सीमेंस होते हैं वो रहते कहाँ हैं? देखो सीमेंस बनते कहाँ हैं, यानी स्पर्म बनते कहाँ हैं? अगर आपसे पूछ लिया जाए स्पर्म बनते कहाँ हैं तो आप बताओगे टेस्टिस में। अगर पूछा जाएगा स्पर्म रहते कहाँ हैं तो आप आंसर दोगे सेमिनल वेसिकल में, शुक्राशय में। शुक्राशय, शुक्र मतलब शुक्राणु, आशय मतलब घर, मतलब शुक्राणु के रहने का घर, तो शुक्राशय, सेमिनल वेसिकल। तो वहां पे आपका कौन रहते हैं भाई? स्पर्म्स रहते हैं, शुक्राणु रहते हैं, ठीक है। अब है क्या भाई, देखो क्या क्या हुआ पहले फिर से देख लो। टेस्टिस ने स्पर्म बनाए, स्पर्म भाई एपिडेडिमिस अधिवृषण द्वारा एब्जॉर्ब कर लिए गए। फिर यहाँ वास डिफरेंस के थ्रू शुक्रवाहिनी, शुक्रवाहिनी मतलब जहां से शुक्राणु जाके यहाँ पर टिकेगा, कहां पे? सेमिनल वेसिकल में, शुक्राशय में, वहां पे जाके स्टेबल हो गया। अब जब मेल किसी फीमेल के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स में आएगा, ठीक है, सेक्सुअल इंटरकोर्स में आएगा, संभोग की स्थिति में आएगा, तो क्या होगा भाई कि ये स्पर्म्स जो हैं भाई एक्टिव हो जाएंगे और ये यहां पर आ जाएंगे। ये स्पर्म्स कहां पर आ जाएंगे? यहाँ पे प्रोस्टेट ग्लैंड में। और प्रोस्टेट ग्लैंड में, प्रोस्टेट ग्रंथि में क्या काम होता है? To liquefy and viscous, to liquefy and viscous the sperm. Hindi में क्या लिखेंगे कि भाई प्रोस्टेट ग्रंथि क्या करता है भाई, स्पर्म को तरल अवस्था और गाढ़ा कर देता है। तरल अवस्था में करके क्या कर देता है? गाढ़ा कर देता है। यानी द्रव अवस्था और गाढ़ेपन को कौन बनाता है भाई? प्रोस्टेट ग्रंथि। वैसे मैंने आपको बताया था ना स्पर्म यहाँ पे कैसे होते हैं? ड्राई, लेकिन लिक्विड में क्यों होना जरूरी है भाई? क्योंकि जब तक ये लिक्विड में होगा नहीं तो फीमेल बॉडी के अंदर उसे बहुत लंबी डिस्टेंस को कवर करना पड़ता है, इस वजह से उसे लिक्विफाई करना पड़ेगा। क्योंकि लिक्विफाई होने के बाद यानी तरल अवस्था में बदलने के बाद वो बड़ी तेज गति कर पाएगा और जिस जगह तक उसे पहुंचना है उस जगह तक पहुंच पाएगा। ठीक है, क्योंकि अगर ये स्पर्म भाई ड्राई रहेंगे तो उस दूरी तक नहीं पहुंच पाएंगे और कभी भी फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा। इस वजह से प्रोस्टेट ग्लैंड को क्या रखा गया भाई, किसमें रखा गया कि भाई ये स्पर्म को लिक्विफाई करेगा, लिक्विड में करेगा और गाढ़ा करेगा, ताकि इसके सारे स्पर्म इधर उधर ना बढ़ जाएं, एक ही जगह रहें और ट्रेवल कर सके और स्पीड में आ सके। ठीक है, तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड में क्या है भाई, क्या काम करते हैं कि स्पर्म को लिक्विफाई करते हैं, तरल अवस्था में बदलते हैं, साथ ही विस्कस करते हैं, गाढ़ा करते हैं। और फिर इसी मार्ग से, इसी पाथ से ये भाई पीनिस के द्वारा, किसके द्वारा? पीनिस के द्वारा फीमेल बॉडी के अंदर चले जाते हैं और जितनी दूर तक का ट्रैवल इनको करना होता है डिस्टेंस, वहां तक ट्रैवल करके फर्टिलाइजेशन कर देते हैं। और इसी पूरे प्रोसेस को मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कहा जाता है। अब एक क्वेश्चन आया था कि मेल के ये टेस्टिस बॉडी के बाहर क्यों होते हैं, बॉडी के बाहर क्यों होते हैं? क्योंकि इनको स्पर्म बनाने के लिए, किनको? टेस्टिस को स्पर्म बनाने के लिए नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से 3 से 5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम चाहिए होता है। ध्यान से सुनना मेरी बात को, ये सारी बातें नोट्स में लिखी हुई है। मतलब अगर फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं कि किसी नॉर्मल बॉडी का टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है, कितना है? 25 डिग्री सेल्सियस है, तो टेस्टिस को कितना टेम्परेचर चाहिए होगा? लगभग 22 से 21, मतलब 3 से 5 डिग्री सेल्सियस क्या चाहिए होता है? कम कम टेम्परेचर चाहिए होता है। क्या करने के लिए? To make sperm. यानी जितना भी नॉर्मल बॉडी का टेम्परेचर होगा उससे 3 से 5 डिग्री सेल्सियस क्या चाहिए होता है? कम टेम्परेचर चाहिए होता है। क्या बनाने के लिए? स्पर्म्स बनाने के लिए। किसके द्वारा? टेस्टिस के द्वारा। तो ये सारी इसी वजह से जो स्पर्म होता है, ये टेस्टिस होते हैं, जो स्क्रोटम होता है, वो इसको क्या करता है? बॉडी के बाहर कर देता है। क्या कर देता है? बॉडी के बाहर कर देता है। और इस तरीके से आपका बच्चों मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम तैयार हुआ। ठीक है, और ये पूरा का पूरा सिस्टम वर्क करता है टिल एंड तक। ठीक है जी बच्चों, आपको इसे अच्छे से पढ़ना है। आज का टॉपिक खत्म हुआ, नेक्स्ट क्लास में मैं इसके आगे के टॉपिक पढ़ाऊंगा और साथ ही साथ ये पूरा चैप्टर खत्म कर दूंगा। फिर आपके टेस्ट की डेट भी अनाउंस करनी है, ठीक है, ग्रैंड टेस्ट की, फिर ग्रैंड टेस्ट इसी के चैप्टर के बाद अनाउंस कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए रेडी कर लीजिए इसको, लिख लीजिए कॉपी में, और जो नोट्स दूंगा उसे अच्छे से पढ़ना भी है और लिखना भी है। चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय।